हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aj Ayurveda में। दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं सिर्फ एक चम्मच इस चीज को बना के मिक्स करके खा लिया तो समझो आपकी जो समस्या है, जैसे कि जैसे आपकी भूलने की बीमारी है, पागलपन है, क्रोध ज्यादा आता है, मानसिक बीमारियां हैं, दिमाग में कमजोरी है, दिमाग टेंशन में रहता है, दिमाग में दर्द रहता है, सर में दर्द रहता है, और दूसरी बात आपका धातु पतला है और आपको, आपको आपका धातु बिल्कुल निकलता, बिल्कुल मतलब धातु खत्म हो चुका है शरीर में, ये बीमारी धातु खत्म हो चुका है, नपुंसकता से संबंधित, लिंग से संबंधित, लिंग की जितनी भी समस्या है, इरेक्शन नहीं आता है और ढीलापन है, ये समस्या आपकी। उसके बाद आपके शरीर में ताकत की कमी है और भी बहुत सारे मर्जें हैं, पंद्रह तो मैंने बता दी, लेकिन बहुत सारी मर्जें हैं जो इस उपाय को रात को आप खाओगे, हाँ, और आपको नींद नहीं आती रात में, जिन लोगों को नींद नहीं आती उसको भी, उन लोगों को भी इस उपाय को करना बहुत आवश्यक है, बहुत ही जरूरी है। अगर इस उपाय को वो लोग कोई भी करेगा तो नींद भी आएगी और ये सारी समस्याएं भी रातों रात आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। तो आपको करना क्या है, कितने दिन तक इस उपाय को यूज करें, कितने दिन तक इसको खाएं, कितने दिन तक इसका प्रयोग करें, तब हमको जाके लाभ होगा। वैसे वीडियो ये जो नुस्खा है मैंने शायद नहीं बताया है कभी भी, तो अब मैं बताने जा रहा हूं, बहुत ही जबरदस्त सा नुस्खा है। करना क्या है आपको, देखो किसी को बताना मत <laughs> लेकिन वीडियो शेयर जरूर कर देना, ठीक है। देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे आपको लगता है कि आपको कोई समस्या है या नहीं भी है, फिर भी आप इस उपाय को कर सकते हो, क्योंकि ये जो उपाय है आपकी किसी ना किसी बीमारी में जरूर काम आने वाला है। और खासकर जिन लोगों के बालों की समस्या, बाल जैसे झड़ रहे हैं या फिर बाल काले सफेद हो गए हैं, उनके लिए बहुत ही जबरदस्त है। चाहे दाढ़ी के हों चाहे सर के हों, बाल जिनके सफेद हो गए हैं उनके लिए बहुत ही जबरदस्त ये उपाय है। करना क्या है आपको, सबसे पहले आपको लेना है आंवले का पाउडर, आंवले का चूर्ण, आंवला या त्रिफला, त्रिफला ले लो, आंवला मत लो, त्रिफला ले लो। अब त्रिफला लेना किसका है, कौन सी कंपनी का लेना है या क्या करना है वो मैं आपको बता, देखो कहीं से मत लेना, आंवला, हरड़, बहेड़ा, इन तीनों चीजों को समान मात्रा में ले आना जाके आप पंसारी की दुकान पे। पंसारी की दुकान से लेकर आने के बाद, या फिर आपको जहां अच्छा लगता है वहां से ले आओ, क्योंकि मैं नहीं मानता कि कोई भी आपको ठीक चीज देगा। देखो एक बार मैं पंसारी की दुकान पे गया, देखो मुझे भी भाई जरूरत पड़ती है जब चीज लेके आता हूं तो पहले ये बता देता हूं, मुझे भी जरूरत पड़ी त्रिफले चूर्ण की, तो वहां पे एक पूरी बोरी कट्टा भरा हुआ रखा था। तो हमने कहा ये क्या रेट है, नहीं मैंने कहा डब्बे वाला दे दो मुझे, कोई जैसे वैद्यनाथ का है या और किसी का। तो उसने कहा डब्बे वाला, जितना डब्बे वाला आप पचास ग्राम लोगे उसमें आपका दो किलो आ जाएगा। हम ये दो किलो क्या रेट है, तीस रुपए किलो।
ए, तीस रुपए किलो त्रिफला चूर्ण। अरे भाई साहब, अगर इसका बिजनेस करना चाहो ना तो तीस रुपए का एक किलो लेकर उसको सौ सौ ग्राम के कम से कम दस तैयार होंगे और तीस तीस तीन तीन सौ रुपए तैयार हो गए आपके, ऐसे समझ लो। वैसे जो त्रिफले का चूर्ण का प्राइस है कम से कम आठ सौ रुपए पर केजी होना चाहिए, और है असली शुद्ध बढ़िया। तो इसीलिए मैं कहता हूं आप लोग पंसारी की दुकान से मत लेके आना, आपको ऐसे ही चिपका देंगे। और डब्बे वाला भी मत लेके आना यार, सब ऐसे ही करते हैं, सब ड्रामा करते हैं। हम जब भी यूज करते हैं हम खुद अपने अपना बना के तैयार करवा के तब तब यूज करते हैं। ऐसे ऐसे में मैं नहीं, कोई चक्कर ही नहीं है, कोई चक्कर वाली बात ही नहीं है, मैं लेके ही नहीं आता हूँ। उसी दिन मैंने छोड़ दिया, मैंने कहा अब तो कभी नहीं ले सकता, मैं खुद बना के तैयार कर, कूट पीस के बना के तैयार कर दिया, बात खत्म। तो त्रिफला आपको हरड़ बहेड़ा आंवला तीनों चीजें आपको लेनी है। अगर इस पर वीडियो चाहिए आपको, आप, आपको जानना है किस तरह से ये बनाया जाता है तो मैं इसका वीडियो भी बना दूंगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। तो तीनों चीजें लेकर आपको कूटनी पीसनी है, त्रिफले का पाउडर बना लेना है, चूर्ण बना लेना है। अब इस चूर्ण को बना के रख लिया आपने डब्बे में। अब आपको क्या करना है, आधा चम्मच रोजाना रात को सोते समय आधा चम्मच त्रिफले का चूर्ण लेना है, आधा चम्मच शहद लेना है और आधे से आधा चम्मच, मतलब आधे से आधा चम्मच घी लेना है आपको। आप आधा चम्मच भी घी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसमें त्रिफला मिक्स है तो आधा चम्मच घी और आधा चम्मच शहद कोई नुकसान नहीं करेगा, ठीक है, नुकसान नहीं करेगा, ये मेरी गारंटी। आप कहो कि नुकसान करेगा भाई, लगातार कुछ दिनों को अगर ये केवल इन दोनों चीजों को लिया जाता है तब नुकसान करते हैं। इस इन दोनों चीजों के बीच में अगर कोई और तीसरी चीज आता आ जाती है तो इतना नुकसान, इतना नुकसान मतलब नुकसान कर, नुकसान करती ही नहीं है, ठीक है। तो आपको इन तीनों चीजों को मिक्स कर लेना है, त्रिफला का पाउडर, शुद्ध घी, शुद्ध शहद, इन तीनों चीजों को बराबर आप ले सकते हो। अगर बराबर ना लेना चाहो तो त्रिफला और शहद बराबर ले लेना और घी आपको थोड़ा कम ले लेना, ठीक है, उन दोनों चीजों से। बस इन चीजों को मिक्स करके रात को चाट के खा लो, ऊपर से थोड़ा दूध पी लो और सो जाओ। सुबह पेट साफ रहेगा, कब्ज से निजात मिल जाएगी, आपका धातु का पतलापन वगैरह जितनी भी समस्याएं जो मैंने पहले बता दी, अब फिर बाद में बताऊंगा तो ज्यादा वीडियो बड़ा हो जाएगा, तो ये सारी समस्याएं आपकी ठीक हो जाएंगी। बहुत ही जबरदस्त सा उपाय। अगर इस उपाय को आपने कर लिया तो याद करोगे अजय भाई यार तुम यार मस्त आदमी हो, सब बता देते हो। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक, लाइक करना और सब्सक्राइब करना। आशा करता हूं आप कम से कम हजार लाइक तो करवा ही दोगे, हजार लाइक कर देना एक वीडियो। बहुत दिन हो गए हजार लाइक देखे, सिद्ध मुद्दत हो गई। <laughs> तो चलता हूं, फिर मिलूंगा अगली वीडियो में। और हाँ, एक बात और ध्यान रखना कि अगर आप कोई परेशान है, किसी के पास पैसे वैसे नहीं है, तो हमारा हमसे बता देना। दवाई अगर नहीं ले सकता, केवल उन मर्जों से, पुरुष नामर्दी नामर्दी से संबंधित कोई बीमारी के लिए मैं इलाज फ्री में नहीं करूंगा। हाँ, अगर कोई वैसी समस्या है, कोई भी समस्या है, तो उसके लिए मैं फ्री इलाज कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो मुझे कांटेक्ट करना। और हाँ, हमारा किट है, अगर नपुंसकता नाशक किट आपको चाहिए तो वो आप ले सकते हो। चलता हूँ, फिर मिलूंगा। नमस्कार, ध्यान रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का और हमारे चैनल का भी, ठीक है।